बहुत थे मेरे भी इस दुनिया में अपने फिर्ख इश्क हुआ और हम लावारिस हो गई जीते जी इनसान धेरों ख्वाहिशे रखता है लेकिन अंतिम समय कई बार इनसान को अगने नसीब होना भी मुश्किल हो जाती है ऐसे कुछ लोगों के अंतिम संसकार किये जाने का पालंपूर शनी सेवा सदन गवाह बना हुआ है सदन इन दिनों मृतकों को मोक्ष परदान कर रहा है कोरोरा वाइरस के दौरान इन दिनों शवों का दाह संसकार करना आसान नहीं रह गया है उन लोगों के लिए भी एक बड़ी परिशानी है जिनके परिजन इन दिनों दूर दराज में हैं और ऐसी दुखत घड़ी में उन्हें कई तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ रहा है पालंपूर शनी सेवा सदन ने लौकडाउन के दौरान असहाय लोगों के लिए एक वाहन तयार किया है इस वाहन में शनी सेवा सदन शवों को निशुलक शमशान घाट पहुंचा कर अंतिम संसकार करवाने की रस्मे करवा रहा है वैसे तो शनी सेवा सदन ने ये वाहन उन असहाय परिवार वालों को समर्पित किया है जो परिवार काफी दूर है और शव का संसकार करने में असमर्थ हैं लेकिन इन दुनों जब कोरोना वायरिस को लेकर संकट बना हुआ है तो शहर के अन्य लोगों के काम भी ये वाहन आ रहा है शनी सेवा सदन के संचालक परविंदर भातिया इस सेवा में पूरी तरह समर्पित हैं और शवों को खुद शम्शान घार तक पहुंचा रहे हैं बात यहीं खत्म नहीं होती परविंदर भातिया को कई बार दासंसकार भी अकेले ही करना पड़ रहा है असहाय में हैं हर रोज कोई नहीं मुश्किले पैदा हो रही है तो शनी सेवा सदन अपना वहते पूरी तरह निपा रहा है जिसमें किसी जैसे राशन बाटना जहां बच्चों के लिए कपियां पैन पैंसल के अंतियां करना इसके लावा एक और बड़ी सेवा है जो शनी सेवा में 6-7 सालों से इस सेवा में लगा हुआ है हजारों लोगों की मदद कर चुके हैं जहां में किसी जुरूर कोतियों में एक फोन करते हैं और उसी टैम वहां पर पहुंच जाते हैं और शाव के संसकार में हम पूरी मदद करते हैं 820668988289828982